हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः shiv Coaching Classes पर स्वागत है। class-12 Chemistry NCERT में आज का टॉपिक है हमारा जो भी बर्नर ने सिद्धांत दिया था उपसहसंयोजी यौगिक से रिलेटेड प्यारे बच्चों, तो यहाँ पर मैं आपको समझाने वाला हूँ। चूंकि आपको पता होगा कि बर्नर को ही उपसहसंयोजी यौगिक से संबंधित जनक कहा जाता है, मतलब उपसहसंयोजी यौगिक का सबसे पहले जो प्रस्तुति है किसने दिया, तो अल्फ्रेड बर्नर ने दिया था। इसके पहले उपसहसंयोजी यौगिक का अस्तित्व नहीं था और इनके सिद्धांत के आधार पर ही बाद में या आधुनिक में प्यारे बच्चों जो उपसहसंयोजी यौगिक हैं उनको मॉडर्न फार्मूले के रूप में प्रस्तुत किया गया। तो सबसे पहले किसने बताया? अल्फ्रेड बर्नर ने बताया। कब बताया? अठारह सौ तिरानवे में एक सिद्धांत प्रस्तुत किया। उन्होंने सिद्धांत कैसे प्रस्तुत किया कि सबसे पहले कोबाल्ट का संकुल निर्माण किया, मतलब कोबाल्ट के साथ कुछ परमाणुओं पर जोड़कर देखा कि कोबाल्ट और कुछ परमाणु आपस में मिलकर के एक जटिल यौगिक का निर्माण करते हैं जो कि सरलतम से या आसानी से जल में मिलाने पर वो टूटते नहीं हैं। और उसमें जो केंद्रीय धातु परमाणु होगा, जो मुख्य परमाणु होगा, उसके साथ जो अन्य परमाणु हैं वो उपसहसंयोजी बंध द्वारा जुड़े होते हैं। उपसहसंयोजी बंध आपको पता है कि जब साझे के इलेक्ट्रॉन न देकर के जोड़े के इलेक्ट्रॉन प्रदान किए जाएं, मतलब केंद्रीय धातु परमाणु को जोड़े का इलेक्ट्रॉन दिया जाएगा, उसे हम कहते हैं प्यारे बच्चों उपसहसंयोजी बंध। तो किसने बताया? अल्फ्रेड बर्नर ने बताया कि एक कोबाल्ट का हम संकुल श्रेणी लें और उसमें कुछ भिन्न भिन्न परमाणु को जोड़ें तो हमें एक प्रकार से यौगिक का निर्माण होता है जिसमें दो प्रकार के बंध होते हैं, एक प्राथमिक बंध और द्वितीयक बंध, जिसे हम प्राथमिक संयोजकता द्वितीयक संयोजकता के आधार पर जानते हैं। ठीक है, तो उन्होंने क्या-क्या प्रस्तुत दिया मैं आपको पूरा कंप्लीट कराऊंगा। पहले आपको लिखना है कि अल्फ्रेड बर्नर ने सन अठारह सौ तिरानवे में यह सिद्धांत प्रतिपादित किया, जिसके लिए उन्हें उन्नीस सौ तेरह में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। क्यों? क्योंकि पहले उपसहसंयोजी यौगिक का अस्तित्व ही नहीं था। उनके सिद्धांत के बाद ही प्यारे बच्चों उपसहसंयोजी यौगिक का सिद्धांत दिया गया, माना गया। इसके बाद विभिन्न प्रकार के सिद्धांत आए वो बाद में, लेकिन सबसे पहले किसने प्रस्तुत किया? अल्फ्रेड बर्नर ने। इसी कारण उन्नीस सौ तेरह में उन्होंने नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया। अब उन्होंने अपने सिद्धांत में क्या प्रस्तुत किया? सबसे पहले उन्होंने किया क्या था प्यारे बच्चों, मैं आपको बता दूं कि कोबाल्ट के संकुल को एक श्रेणी बना करके उन्होंने संरचना प्राप्त करने हेतु सिल्वर नाइट्रेट के अधिक में अभिकृत किया था। यानी कोबाल्ट के, ए, संकुल यौगिक को सिल्वर नाइट्रेट विलयन में, ए, उन्होंने अभिक्रिया कराया, अभिकृत किया, जिसमें उन्होंने देखा कि, कि अवक्षेपित जो भी सिल्वर क्लोराइड की मात्रा वो भिन्न भिन्न पाई गई और उनमें जो भिन्न भिन्न मात्रा पाई गई उनका कलर भी भिन्न भिन्न था। तो इस आधार पर उन्होंने अपना कुछ व्याख्या प्रस्तुत किया, जिसके आधार पर यहाँ पर हम समझेंगे। उन्होंने सबसे पहले ये बताया बर्नर के सिद्धांत के अनुसार कि जो संकुल यौगिक है उसमें जो धातु परमाणु अथवा आयनिक परमाणु होते हैं वो दो प्रकार की संयोजकता प्रदर्शित करते हैं, एक प्राथमिक संयोजकता और एक द्वितीयक संयोजकता। जैसे प्यारे बच्चों हम एक यौगिक लेकर चलते हैं, ये एक यौगिक है, ये कोबाल्ट है। पहले क्या है, बड़े ब्रैकेट के अंदर संकुल यौगिक को नहीं लिखा जाता था, ये आधुनिक सूत्र में बड़े ब्रैकेट के अंदर लिखा जाता है। तो कोबाल्ट है, ये हम किसके आधार पर बना रहे हैं, बर्नर के सिद्धांत के आधार पर। तो उन्होंने सी ओ सी एल थ्री लिया और सिक्स एन एच थ्री जोड़ा, इसको उन्होंने कह दिया कि ये हमारे पास एक क्या है, संकुल यौगिक है। अब इस संकुल यौगिक में जो आपका प्यारे बच्चों ये जिसमें धातु परमाणु होंगे या कि आयनिक ये जो बंध बनाएगा, इसमें दो प्रकार से होगा, एक तो आपका प्राथमिक संयोजकता और दूसरा द्वितीयक संयोजकता या अनायनिक संयोजकता। मतलब द्वितीयक संयोजकता में आयंस नहीं हो। तो इतना क्लियर है स्टूडेंट। जो आपका पहला नंबर था, बर्नर ने क्या बताया कि आपके पास एक संकुल यौगिक है, उसमें दो प्रकार की संयोजकता होगी, एक प्राथमिक संयोजकता और एक द्वितीयक संयोजकता। इसके बाद उन्होंने क्या बताया कि जो प्राथमिक संयोजकता होगी उस प्राथमिक संयोजकता को हम प्यारे बच्चों डॉटेड लाइन से प्रदर्शित करते हैं। किससे? डॉटेड लाइन से। और जो द्वितीयक संयोजकता होती है उसको हम एक ठोस लाइन से प्रदर्शित करते हैं। सिंपल है, बहुत सिंपल है, बर्नर का सिद्धांत बहुत सिंपल है। कुछ वीडियोज आप देखेंगे यूट्यूब पे एक एक घंटे का, प्यारे बच्चों आपके क्वेश्चन में यदि चार अंक का पूछा गया है तो आपको सिंपल सा लिखना है और सिंपल सा समझना है। तो बर्नर ने अपने सिद्धांत में बताया कि जो आपका प्राथमिक संयोजकता होगा उसे हम डॉटेड लाइन से, चूंकि ये आयन या प्राथमिक संयोजकता को हम क्या कह सकते हैं, आयनिक संयोजकता कह सकते हैं। तो चूंकि आयन्स के रूप में होते हैं, मुख्य रूप से ऋणायन होते हैं, जैसे सी एल निगेटिव है, बी आर निगेटिव है, सी एन निगेटिव है, इनको हम डॉटेड लाइन से दर्शाएंगे, है ना। जो आयन के रूप में होंगे, जो केंद्रीय धातु परमाणु को आयन प्रदान करेंगे प्यारे बच्चों, उसे हम कहेंगे एक डॉटेड लाइन से प्रदर्शित करेंगे और प्राथमिक संयोजकता कहेंगे। यदि द्वितीयक संयोजकता की बात करें तो दो, द्वितीयक संयोजकता को हम एक ठोस रेखा द्वारा प्रदर्शित करते हैं। ये उदासीन हो सकता है या ऋणायन भी हो सकता है, लेकिन जो आपका प्राथमिक संयोजकता होगा वो ऋणायन ही होगा निश्चित रूप से, कभी भी उदासीन प्राथमिक संयोजकता नहीं हो सकता। तो जो आपका प्राथमिक संयोजकता होगा ये ऋणात्मक होता है और उसे डॉटेड लाइन से, बिंदुकित रेखा से हम प्रदर्शित करेंगे। जो आपका द्वितीयक संयोजकता होता है ये उदासीन अणु हो सकता है, इसको हम एक ठोस रेखा से प्रदर्शित करते हैं। अब जैसे केंद्रीय धातु परमाणु है प्यारे बच्चों, तो आपको पता है केंद्रीय धातु परमाणु में जो लिगेंड जुड़ा होता है वो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन युग्म देता है।
अब जब कोई भी धातु परमाणु किसी धातु परमाणु को इलेक्ट्रॉन युग्म देगा तो कोशिश यही करेगा कि उसकी संयोजकता को हम फुलफिल कर दें, यानी संतृप्त कर दें। जैसे हम आपको कुछ खिलाना चाहते हैं तो हम कोशिश यही करेंगे कि आपको भरपेट खिलाएं, मतलब आपका हम दिल संतुष्ट कर दें। उसी प्रकार से प्यारे बच्चों, जो प्रत्येक धातु परमाणु होता है, प्राथमिक और द्वितीयक दोनों की बात करें, ये संयोजकताओं को संतृप्त करना चाहते हैं, मतलब जितनी उसकी आवश्यकता है उसको पूर्ण रूप से। ये बर्नर ने बताया कि भैया हम कोबाल्ट का यौगिक ले रहे हैं, कोबाल्ट का हम श्रेणी का निर्माण कर रहे हैं, तो कोबाल्ट में जो अन्य धातु परमाणु जुड़ रहे होते हैं वो दो प्रकार से हो सकते हैं, एक प्राथमिक संयोजकता के रूप में जुड़ा हो सकता है, एक द्वितीयक संयोजकता के रूप में जुड़ा होता है। लेकिन जो भी प्राथमिक या द्वितीयक संयोजकता के साथ जुड़ा होगा प्यारे बच्चों, वो उसको क्या करेगा, संतुष्ट करने की कोशिश करेगा, यही सोचेगा कि उसकी संयोजकता पूर्ण रूप से फुलफिल हो जाए, कंप्लीट हो जाए। जैसे मैंने आपको एक एग्जांपल बताया कि आपके घर में कोई मेहमान आया है, जब उसे आप खाना खिलाएंगे तो कोशिश आपका यही रहेगा कि बर्न, बर्नर के सिद्धांत के आधार पर कि आप उसे फुल फेट खाना खिलाएं, समझ रहे ना। उसी प्रकार बर्नर ने कहा कि जो प्राथमिक या द्वितीयक जो संयोजकता होती है, ये जो परमाणु है प्यारे बच्चों, ये दोनों के दोनों संयोजकता होती है, ये संतृप्त करना चाहते हैं धातु परमाणु को, मतलब उसको पूर्ण रूप से इलेक्ट्रॉन देना चाहते हैं, समझ रहे हैं। चलिए अगला नंबर है कि प्रत्येक धातु आयन की द्वितीयक संयोजकता निश्चित होती है। द्वितीयक संयोजकता मतलब उपसहसंयोजी संख्या, अर्थात कितनी मात्रा में जुड़े हैं। द्वितीयक संयोजकता मतलब उपसहसंयोजी संख्या एक निश्चित, प्रत्येक जो भी यौगिक होगा है ना, उसमें केंद्रीय धातु आयन होगी, उसमें जो भी द्वितीयक संयोजकता होगी वो निश्चित निश्चित होगी। जैसे मान लीजिए यहाँ पर मैंने एक एग्जांपल बताया प्यारे बच्चों, ये आपका एन एच थ्री है, ये जो एन एच थ्री होगी द्वितीयक संयोजकता से जुड़ी होगी। मैं एग्जांपल भी बताऊंगा, बिल्कुल चिंता ना करें, आगे चलकर समझाऊंगा। तो इसकी संख्या निश्चित है छह है, ठीक है, ये क्लियर। प्रत्येक धातु आयन की द्वितीयक संयोजकता, जैसे कोबाल्ट की द्वितीयक संयोजकता फिक्स है, वो छह ही होती है। कोबाल्ट की द्वितीयक संयोजकता फिक्स है, वो छह ही होती है। फिर एक लास्ट बचता है प्यारे बच्चों आपका कि जैसे हमारे पास एक धातु आयन है, धातु आयन के साथ प्राथमिक संयोजकता द्वितीयक संयोजकता दोनों के दोनों जुड़े हुए हैं। इसके बाद प्यारे बच्चों इन संयोजकता के कारण, इन संयोजकता के कारण है ना, एक निश्चित ज्यामिति होती है, अर्थात जो भी यौगिक होता है वो सदैव एक निश्चित ज्यामिति का निर्माण करता है। उसका कारण क्या है? उसका कारण ये है कि जो भी ये जो संयोजकताएं प्राथमिक या द्वितीयक संयोजकताएं जुड़े होंगे वो सदैव एक निश्चित स्थान में स्थित होते हैं, ठीक है। तो ये आपका लास्ट है कि केंद्रीय धातु आयन के चारों ओर जो त्रिविम में द्वितीयक संयोजकताएं एवं प्राथमिक जो भी संयोजकताएं होंगी उनका स्थान सदैव निश्चित होता है, उनका स्थान सदैव निश्चित होता है, इस कारण से उसकी ज्यामिति भी निश्चित होती है। हम एक एग्जाम्पल लेकर चलते हैं प्यारे बच्चों, तब आपको समझ में आएगा। जैसे लेकर चलते हैं आपके पास है कोबाल्ट है, जो कि अभी मैंने समझाया, ये आपके पास प्यारे बच्चों कोबाल्ट है, ठीक है, और ये आपका है सी एल थ्री और यहाँ पर सिक्स एच टू ओ है। कितना है, सिक्स एच टू ओ नहीं है प्यारे बच्चों, यहाँ पर एन एच थ्री है, एन एच थ्री, ठीक है, N H three, N H three, ठीक है। ये आपका, ये आपका प्यारे बच्चों बर्नर के आधार पर यौगिक हो गया। अब आप कहोगे उपसहसंयोजी यौगिक को बड़े कोष्ठक में लिखा जाता है, तो भैया बर्नर ने ये नहीं बताया था बड़े कोष्ठक में लिखना है, समझ रहे हैं ना, ये आधुनिक सूत्र के रूप में हम रिप्रेजेंट करते हैं, पहले ऐसा कुछ नहीं था, ठीक है। तो भैया इसमें केंद्रीय धातु परमाणु कौन है, कोबाल्ट है। क्या है, कोबाल्ट है। इसमें जो आपका उदासीन होगा ये द्वितीयक होगा, जिसको हम ठोस लाइन से दर्शाएंगे, जिसको हम किसे दर्शाएंगे, ठोस लाइन से दर्शाएंगे। और जो भी आयन होगा वो प्राथमिक होगा, प्राथमिक को हम किसे डॉटेड लाइन से दर्शाएंगे। तो हमारे पास एन एच थ्री कितने हैं प्यारे बच्चों, तो एन एच थ्री छः हैं। तो एक काम करते हैं, ऐसा करते हैं वन, फिर नीचे टू, ठीक है, थ्री, फोर, और इधर प्यारे बच्चों हम कर देते हैं फाइव और ये सिक्स, मतलब कितने एन एच थ्री जुड़ गए, one two three four five और ये सिक्स, ठीक है। इसके बाद क्लोरीन कितने हैं, क्लोरीन तीन है, इनको डॉटेड लाइन से दर्शाएंगे। जैसे एक यहाँ पे जोड़ दिए क्लोरीन, और ये हो गया प्यारे बच्चों क्लोरीन, और ये क्लोरीन, तो ये इसकी संरचना हो गई। तो ये किसने बताया था, ये बताया था बर्नर ने। पहले तो ये संकुल यौगिक या उपसहसंयोजी यौगिक का कोई सिद्धांत ही प्रस्तुत नहीं था, सबसे पहले बर्नर ने ही दिया था। और बर्नर ने, अब देखिएगा इस सिंपल क्या क्या बताया, बर्नर ने बताया कि हमारे पास एक संकुल यौगिक है और इस संकुल यौगिक में प्यारे बच्चों जो धातु परमाणु होंगे या आयनिक परमाणु जो भी होंगे वो दो रूप में जुड़ेंगे, एक प्राथमिक संयोजकता जिसमें आयनिक परमाणु और जो धातु परमाणु जो उदासीन होंगे वो द्वितीयक संयोजकता के रूप में जुड़े रहते हैं, ठीक है। प्राथमिक संयोजकता को डॉटेड लाइन से, द्वितीयक संयोजकता को हम क्या है एक सीधी या खड़ी लाइन से या ठोस लाइन से दर्शाते हैं। ये चीज बताया। उन्होंने बताया कि जो संकुल आयन है, धातु परमाणु है, इसको जो भी प्राथमिक या द्वितीयक संयोजकता होंगी इसको संतुष्ट करने की कोशिश करेंगे। ये कोबाल्ट है, इसमें जो भी जुड़े हैं प्यारे बच्चों, आपके क्लोरीन जुड़े हैं, एन एच थ्री जुड़े हैं, तो जो भी जुड़े हैं इसके साथ, तो ये कोशिश यही करेगा कि इसको संतुष्ट करने का कोशिश करेगा। और ये हमेशा एक निश्चित ज्यामिति रखता है, एक निश्चित त्रिविम ज्यामिति बनती है। कारण ये है कि इनकी जो भी संयोजकता होती है वो सदैव निश्चित स्थान पर स्थिर होती है। इस कारण से प्यारे बच्चों इनकी एक निश्चित ज्यामिति होती है। और यही है क्या बर्नर का सिद्धांत, और कुछ नहीं है। बर्नर ने केवल एक यौगिक बनाया और यौगिक बनाने के बाद उसमें प्रॉपर्टीज बता दिया भैया कि एक प्रकार का ऐसा भी यौगिक होता है जो इलेक्ट्रॉन युग्म देने के कारण बंध बनता है।
यानी जो जटिल होता है, यानी कुछ ऐसे जटिल यौगिक जो कि उपसहसंयोजी बंध द्वारा निर्मित होते हैं और आसानी से टूटते नहीं हैं, उसे हम उपसहसंयोजी यौगिक कह सकते हैं। समझ रहे हैं? यानी जो आपके संकुल यौगिक होते हैं प्यारे बच्चों, उपसहसंयोजी यौगिक होते हैं, यदि उनको जल में मिलाया जाए तो आसानी से जल से टूटते नहीं हैं, उसे हम संकुल यौगिक कहते हैं। आपको पता है इसे संकुल लवण या आ, मतलब हमने पढ़ा था प्यारे बच्चों दुख लवण और संकुल लवण में डिफरेंस, तो ये जो संकुल लवण है ये संकुल यौगिक के रूप में होता है। समझ रहे हैं? तो उम्मीद करता हूं कि बर्नर का सिद्धांत आप लोगों ने समझ गया होगा। और प्यारे बच्चों मैं ज़्यादा लंबा इस वीडियो को नहीं खींचता हूं, क्योंकि कोशिश यही करता हूं कि कम समय में आपको समझाने की, है ना, ताकि आप लोग अच्छे तरीके से समझ सको। और ये आपका एक एग्जाम्पल करा दिया। यदि क्वेश्चन आता है बर्नर का सिद्धांत, तो जितना मैंने करा उतना आप कर लीजिएगा, आपको बराबर अंक मिल जाएंगे। उम्मीद करता हूं आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।